अगर आप फर्स्ट टाइम एक washing machine लेने जा रहे हो तो सेल्समैन आपसे ये सवाल ज़रूर पूछेगा कि आपका बजट क्या है, किस ब्रांड का washing machine लेना चाहेंगे, semi automatic, fully automatic, front load, top load में से कौन सा लेना चाहेंगे। तो सेल्समैन की ये सब बातें सुनकर हम और भी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं और इसी कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए मैं इस वीडियो को बनाया हूँ, जिसमें five best of best washing machine का रिव्यू भी करने जा रहा हूँ, जो लॉन्ग लास्टिंग, अच्छी build quality, best quality wash और हाई रोटेशन स्पीड के साथ आता है। और हमेशा की तरह इन सभी washing machine का सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ है, जिसे आप बाद में चेकआउट कर सकते हैं। बट ये पांच washing machine का रिव्यू करने से पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने जा रहा हूँ, जिन्हें आपको बहुत ध्यान से सुनना है और समझना है, ताकि आप वही washing machine खरीद पाए जिसका आपको एक्चुअल नीड हो। तो एक कन्फ्यूज़न हमेशा लोगों को रहता है कि हमें टॉप लोड washing machine लेना चाहिए या front load washing machine. तो अगर टॉप लोड washing machine की बात करूँ तो ये वर्टिकल ड्रम के साथ आता है, जिससे आप कपड़े को टॉप से ही लोड और अनलोड कर सकते हैं, जिसका डिज़ाइन भी बहुत कॉम्पैक्ट होता है, जो बहुत कम स्पेस भी कवर करता है और इसे यूज़ करना भी बहुत ईजी होता है। ये washing machine दो टाइप्स के आते हैं, जिसमें एक है सेमी ऑटोमेटिक, मतलब इसमें कपड़ा वॉश हो जाने के बाद आपको मैनुअली कपड़े को निकाल कर दूसरे ड्राइंग ट्यूब में डालना पड़ता है कपड़ा सुखाने के लिए। वहीं fully automatic top load washing machine को नल से कनेक्ट कर दिया जाता है, जिससे जितना पानी का रिक्वायरमेंट होता है उतना कंटिन्यूसली पानी ये लेता रहता है। और इसमें सिर्फ एक ड्रम होता है जिसमें आप कपड़े को वॉश और ड्राई दोनों ऑटोमेटिकली कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत टाइम भी बचता है। और सबसे अच्छी बात इन washing machine का कि आप बीच बीच में इसे रोक कर बार बार कपड़ा भी डाल सकते हैं। दूसरा आता है front load washing machine. इस तरह के washing machine सिर्फ फुल्ली ऑटोमेटिक ही आते हैं, जिसमें हॉरिजॉन्टल ड्रम मिलता है, जिससे इसमें वॉशिंग क्वालिटी थोड़ी बेटर देखने को मिलती है टॉप लोड के मुकाबले, और इसमें साइड फ्रंट डोर देखने को मिलता है। लेकिन इस washing machine में आप बीच बीच में कपड़े नहीं डाल सकते, क्योंकि वाटर लीकेज प्रिवेंशन के लिए इसका डोर लॉक रहता है। ये washing machine थोड़ी एक्सपेंसिव होती है और इसे टाइम टू टाइम मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ती है। जैसे इसका फ्रंट डोर का गैस्केट ख़राब हो जाता है, जिसे बार बार आपको रिप्लेस करने का ज़रूरत पड़ता है, क्योंकि इसमें वाटर लीकेज की बहुत दिक्कत देखने को मिलती है। तो इनमें से मैं आपको टॉप लोड washing machine ही रिकमेंड करूंगा, जिसे आप काफ़ी ईजिली यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में भी मिल जाता है और इसकी वॉशिंग क्वालिटी भी अच्छी है, जिसमें कॉटन, फैब्रिक, वूलन वगैरह भी इजीली क्लीन कर सकते हैं। हमें कितने कैपेसिटी वाला washing machine लेना चाहिए? तो एक स्टैंडर्ड फार्मूला की बात करूं तो अगर आपके फैमिली मेम्बर में दो से तीन लोग हैं और ये सारे क्लॉथ्स इतने क्वांटिटी में वॉश करना रहता है, तब आपको पाँच से छः KG लोड कैपेसिटी वाला washing machine लेना चाहिए। अगर तीन से चार मेंबर है तब आपको सात से साढ़े सात KG लोड कैपेसिटी वाला washing machine लेना चाहिए। बट अगर चार या चार से ज़्यादा मेंबर है तब आपको आठ से दस KG लोड कैपेसिटी वाला washing machine लेना चाहिए। यहाँ पे KG का मतलब ये नहीं कि washing machine का वेट कितना है, बल्कि washing machine में कितने कपड़ों का वेट कैरी कर सकते हैं। इन सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ आपको कुछ छोटे मोटे बातों को भी ध्यान में रखना है washing machine खरीदने टाइम, जैसे ड्रम की क्वालिटी। अगर आप सेमी washing machine लेने जा रहे हैं तब तो उसका ड्रम प्लास्टिक का ही होगा, बट अगर fully automatic top load washing machine लेने जा रहे हैं तब उसका ड्रम स्टेनलेस स्टील वाला ही लेना होगा, ना कि प्लास्टिक मटेरियल का। रोटेशन स्पीड 600 से 1400 आरपीएम स्पीड वाला washing machine ले सकते हैं, जो क्लॉथ के अकॉर्डिंग आप स्पीड सिलेक्ट कर सकते हैं। जो भी washing machine ले रहे हैं उस पर ज़्यादा से ज़्यादा वारंटी होनी चाहिए, क्योंकि जितनी लंबी वारंटी होगी समझो उसकी बिल्ड क्वालिटी और परफॉर्मेंस उतनी बेटर होगी। लास्टली और मोस्ट इंपॉर्टेंट कि washing machine हमें ऑनलाइन लेना चाहिए या ऑफलाइन। तो आप इसे ऑनलाइन या ऑफलाइन कहीं भी ले सकते हैं, बट अगर आपको सेम मॉडल पे आपको अच्छी डिस्काउंट मिल रही है तो आप इसे ऑनलाइन बाय कर सकते हैं और Amazon खुद का ही डिलीवरी सर्विस प्रोवाइड कराता है, जो लार्ज प्रोडक्ट को भी काफ़ी सेफली डिलीवर कराता है। ओके सो इन्हीं सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए मैं five best of best washing machine का रिव्यू करने जा रहा हूँ। बट उससे पहले आपको वीडियो यहाँ तक थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे मोटिवेट कर सकते हैं। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर फाइव पर आता है वर्लपूल का semi automatic top load washing machine. Whirlpool का ये semi automatic model budget range में आता है, जिसमें 340 वाट और 1400 आरपीएम की कॉपर कॉइल मोटर लगी है, जिससे अच्छी क्लीनिंग और क्विक ड्राइंग फैसिलिटी मिल जाती है, जिसमें तीन वॉश प्रोग्राम दिए गए हैं, जो डेलिकेट, नॉर्मल या हैवी क्लॉथ्स को वॉश करने के लिए क्लॉथ के हिसाब से सेट कर सकते हैं। हैवी प्लास्टिक का बना ये washing machine, जैसा कि मैंने बताया था कि जितने भी सेमी washing machine आते हैं उन सभी का ड्रम प्लास्टिक मटेरियल का बना होता है और साथ ही इसमें व्हील्स दिए गए हैं, जिसे आप इसे आसानी से एक जगह से दूसरी जगह ले जा सके। वाटर प्रूफ कंट्रोल पैनल इसमें मिलेगा, जिसमें चार नोब दिए गए हैं, जिसमें पहला फैब्रिक टाइप सिलेक्ट करने के लिए, दूसरा वॉश टाइम सेट करने के लिए, तीसरा वॉश और ड्रेन ऑप्शन सेलेक्ट करने के लिए और चौथा ड्रायर स्पिन टाइमर सेट करने के लिए। लिंट फिल्टर इसमें मिल जाता है, जिससे क्लॉथ्स में फंसे स्मॉल पार्टिकल्स वगैरह इस फिल्टर में जमा हो जाता है, जिसे आप बाद में निकाल के इसे साफ कर सकते हैं। End of cycle buzzer feature इसमें मिल जाता है, जो वॉश साइकिल कंप्लीट हो जाने के बाद बजर बजने लगता है, जिससे आपको इंडिकेट किया जाता है। और साथ ही इसके बॉडी के ऊपर स्क्रब डॉट दिया गया है, जिससे ज़्यादा डर्ट्स वाले क्लॉथ्स या शर्ट्स के कॉलर पर लगे डर्ट्स को स्क्रब कर सकते हैं washing machine में डालने से पहले, जिससे कम टाइम में कपड़े क्लीन कर सकते हैं। और इसमें क्विक ड्राइंग फीचर मिल जाता है, जिससे ड्रायर ट्यूब फास्टर स्पीड में स्पिनिंग करता है, जिससे कपड़ा काफ़ी फास्ट ड्राई होता है। जैसा कि ये washing machine five star rating के साथ आता है, जिससे बहुत कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है, विच इज़ गुड. Whirlpool इस प्रोडक्ट पे दो साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी और पाँच साल की मोटर और प्राइम मूवर की वारंटी देती है। यह मॉडल 6 KG, 7 KG, 8 KG और साढ़े दस के जी के लोड कैपेसिटी के साथ आती है, जिसका डिफरेंसेस भी आप इस वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। इस washing machine का कुछ प्रोज एंड कॉन्स भी मैंने नोट डाउन किए हैं। तो ये काफ़ी बजट में आता है, पावर कंजम्पशन भी बहुत कम है इसका, अच्छी वॉशिंग फीचर दिए गए हैं इसमें, क्विक ड्राइंग फैसिलिटी मिल जाती है, बट इसकी ड्रायर ट्यूब की कैपेसिटी थोड़ी कम है, मतलब एक साथ इसमें ज़्यादा कपड़ा नहीं डाल सकते। इस washing machine का भी सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहां से आप इसका ऑफर प्राइस भी जान सकते हैं और इसे परचेज भी कर सकते हैं। ओके सर, मेरे लिस्ट में नंबर फोर पर आता है LG का semi automatic top load washing machine.
आगे मैं कुछ Fully-Automatic Washing Machine का भी रिव्यू करने वाला हूं, तो इस वीडियो में बने रहे। तो एलजी के इस मॉडल के बारे में बात करूं तो अगर आपको बजट रेंज में रैट अवे टेक्नोलॉजी वाला washing machine लेना चाहते हैं कि चूहे आपके washing machine को ख़राब ना करे, तो एलजी के इस मॉडल के साथ जा सकते हैं, जिसमें अच्छी क्लीनिंग और ड्राइंग देखने को मिलता है। ये washing machine 3 mm के हैवी प्लास्टिक मटेरियल का बना है, जिसमें रैट रिपेलेंट केमिकल का भी यूज़ किया गया है, जिससे चूहे इसके आसपास नहीं आएंगे और मशीन को ख़राब नहीं करेंगे। इसमें 360 वाट्स और 1300 आरपीएम की कॉपर कॉइल मोटर मिलेगी और इसके वॉश ड्रम में रोलर जेट पल्सेटर मिलेगा, जिससे इफेक्टिवली क्लॉथ को रोटेट करता है ताकि फास्ट और जेंटली धुलाई मिल सके। मैजिक फिल्टर इसमें मिल जाता है, जो थोड़ी देर पहले मैंने Whirlpool के मॉडल में बताया था, जो कपड़े से निकले पार्टिकल्स को पाइप में जाने से रोकता है और इसे फिल्टर कर लेता है। इसके कंट्रोल पैनल की बात करूं तो चार नॉब्स इसमें देखने को मिलेगा, जिसमें पहला वॉश टाइम सेलेक्ट करने के लिए, दूसरा नॉब क्लॉथ्स के हिसाब से स्पीड सेलेक्ट करने के लिए, तीसरा नॉब वॉश और ड्रेन ऑप्शन सेलेक्ट करने के लिए और चौथा नॉब स्पिन टाइमर सेलेक्ट करने के लिए मिलता है। बजर फीचर और ऑटो रीस्टार्ट फीचर इसमें मिल जाता है, ताकि लाइट वापस आ जाने के बाद ये उसी सेटिंग और टाइमर में ऑन होता है जिस पे आपने सेट किया हुआ था। ये भी 5 स्टार रेटिंग के साथ आता है और इस washing machine पे 2 साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी और 5 साल की मोटर की वारंटी मिलती है। एलजी का ये मॉडल 6 KG, 7 KG, 8 KG और 9 KG कैपेसिटी लोड के साथ आता है, जिसका डिफरेंसेस भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके। इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करूं तो बजट रेंज में आता है, वैल्यू फॉर मनी है, एवरेज नॉइज लेवल इसका ना बहुत ज़्यादा है ना बहुत कम, वॉशिंग और ड्राइंग क्वालिटी अच्छा है इसका, बट इसमें यूनी डायरेक्शनल व्हील्स दिए गए हैं, मतलब सिर्फ एक ही डायरेक्शन में ये मूव करता है, ना कि 360 डायरेक्शन में। और मेरे हिसाब से ये ज़्यादा बड़ा कॉन्स नहीं है, तो आप इसे बाय कर सकते हैं, जिसका सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है। ओके, सो मेरे लिस्ट में नंबर 3 पर आता है Whirlpool का royal fully automatic top load washing machine. अगर आपको अफोर्डेबल प्राइस में fully automatic top load washing machine लेना है जिसमें हार्ड वाटर वॉश फैसिलिटी भी अवेलेबल हो, तो Whirlpool के इस मॉडल को परचेस कर सकते हैं, जिसमें 360 वाट्स और 740 आरपीएम की कॉपर कॉइल मोटर मिलेगी। और इसका outer body sturdy plastic material का बना है, जिसमें स्टेनलेस स्टील का ड्रम और हार्ड प्लास्टिक का पल्सेटर यूज़ किया गया है बेटर परफॉर्मेंस और ड्यूरेबिलिटी के लिए। इसमें हार्ड वाटर फैसिलिटी भी दिया गया है, मतलब ये हार्ड वाटर में भी अच्छी क्लीनिंग कर सकता है। इस washing machine को टैप से कनेक्ट कर दिया जाता है ताकि जितना रिक्वायरमेंट रहे उतना ये कंटिन्यूसली ऑटोमेटिक पानी लेता रहता है। और इसमें ड्राई टैप सेंसर भी दिया गया है, जिससे पानी का सप्लाई रुक जाने पर या किसी भी तरह का ब्लॉकेज आ जाने पर इंडिकेट कर देता है, विच इज़ गुड. ये जीरो प्रेशर फिल टेक्नोलॉजी के साथ आता है, जिससे लो वाटर प्रेशर में भी ये फास्ट वाटर फिलिंग करता है। इसके डिजिटल डिस्प्ले कंट्रोल में 3 बटन्स दिए गए हैं, जिससे ऑन ऑफ कर सकते हैं, वॉशिंग और ड्राइंग प्रोग्राम ऑटोमेटिकली सिलेक्ट कर सकते हैं, स्टार्ट और पॉज फंक्शन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही 12 वॉश प्रोग्राम्स दिए गए हैं, जिससे डिफरेंट यूजेस के हिसाब से सेट कर सकते हैं। एक्सप्रेस वॉश फीचर दिया गया है, जिससे वॉश साइकिल टाइम को रिड्यूस कर देता है।
यानी जब आप जल्दी में हो तो इस फीचर का आप यूज़ कर सकते हैं। और डीले वॉश प्रोग्राम भी मिल जाता है, जिससे आप वॉश प्रोग्राम को तीन से चौबीस घंटे तक डीले कर सकते हैं जब आपको कोई दूसरा काम हो। और साथ इसमें चाइल्ड लॉक फीचर भी मिल जाता है ताकि बच्चे कोई भी बटन प्रेस करें, इसमें कोई भी इफेक्ट नहीं होगा। इस मशीन का नॉइज़ लेवल भी बहुत कम है, जो 50 से 55 डिसेबल के आसपास है। वालपूल इस प्रोडक्ट पे दो साल की वारंटी देती है और पाँच साल मोटर की वारंटी देती है। ये मॉडल छः के जी, साढ़े छः के जी, सात के जी और साढ़े सात के जी कैपेसिटी लोड के साथ आता है, जिसका डिफरेंसेस भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करूँ तो काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में ये Fully-Automatic Washing Machine मिल जाता है। वैल्यू फॉर मनी है, वॉशिंग क्वालिटी भी अच्छा है बट बहुत अच्छा नहीं है। लो नॉइज लेवल इसका, चाइल्ड लॉक फीचर इसमें मिल जाता है, बट ये washing machine इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ नहीं आता और कपड़े ड्राइंग करने टाइम ये थोड़ा वाइब्रेट भी करता है। और इसका भी सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर टू पर आता है Samsung fully automatic washing machine. Samsung का ये टॉप लोड मॉडल भी फुल्ली ऑटोमेटिक फीचर के साथ आता है, जो हार्ड वाटर के लिए भी सूटेबल है, जिसमें 330 वाट और 700 आरपीएम की कॉपर कॉयल मोटर लगी है। इसका बॉडी भी स्टेनलेस स्टील का बना है जो शॉक प्रूफ है और स्टेनलेस स्टील का ड्रम और हार्ड प्लास्टिक का पल्सेटर दिया गया है। और इसके डिजिटल डिस्प्ले कंट्रोल पैनल में off on, start pause function, wash and drying program option, child lock feature भी दिया गया है और साथ ही नौ वॉशिंग प्रोग्राम भी इसमें मिल जाता है। और सबसे अच्छी बात कि ये डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी मोटर के साथ आता है, जिससे कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होता है, नॉइज लेवल भी कम रहता है और लॉन्ग लास्टिंग स्मूथ परफॉर्मेंस मिलता है। Lint filter, auto restart, quick wash, delay end और रैट प्रोटेक्शन जैसे फीचर इसमें मिल जाते हैं और ये भी फाइव स्टार रेटिंग के साथ आता है। इसमें सॉफ्ट क्लोजिंग डोर फीचर मिल जाता है, मतलब जब आप इसका डोर बंद करोगे तो काफ़ी धीरे और साइलेंटली बंद होता है, जिससे इसका डोर जल्दी डैमेज नहीं होता है। सैमसंग इस प्रोडक्ट पे दो साल की वारंटी देती है और 20 साल डी I T motor की लॉन्ग वारंटी देती है, विच इज़ ग्रेट. ये मॉडल 7 KG, 8 KG और 9 KG कैपेसिटी लोड के साथ आता है, जिसका डिफरेंसेस भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके। प्रोज एंड कॉन्स देख लेते हैं इसका, तो पावर सेविंग इन्वर्टर मोटर इसमें मिल जाता है, नॉइज लेवल भी बहुत कम है इसका, अच्छी वॉश क्वालिटी और ड्राइंग देखने को मिलता है, मोटर की वारंटी 20 साल तक मिल जाती है, बट वॉशिंग प्रोसेस थोड़ा स्लो देखने को मिलता है इसमें और पानी भी थोड़ा ज़्यादा यूज़ करता है ये। इसका भी सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो एक बार ज़रूर चेकआउट करें। ओके सो फाइनली मेरे लिस्ट में नंबर वन पर आता है एलजी का turbo drum fully automatic washing machine, क्योंकि एक fully automatic top load washing machine में जो जो फीचर्स और वॉशिंग क्वालिटी होनी चाहिए वो सभी इस मॉडल में देखने को मिलता है। इस washing machine में 360 वाट्स और 700 आरपीएम की कॉपर कॉयल मोटर मिलेगी, जो स्मार्ट इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ आता है। और इसका आउटलेट बॉडी मेटल का बना है जो अगेन शॉक प्रूफ है। ड्रम स्टेनलेस स्टील और पल्सेटर हार्ड प्लास्टिक का बना हुआ है, जो पल्सेटर के स्मार्ट मोशन और टर्बो ड्रम मूवमेंट से कपड़े में ज़्यादा अच्छा क्लीनिंग देखने को मिलता है। और साथ ही इसमें भी आप हार्ड वाटर का यूज़ कर सकते हैं। डिजिटल कंट्रोल पैनल में off on button, start pause function, eight wash और ड्राई प्रोग्राम मिल जाता है। वाटर लेवल इंडिकेटर और चाइल्ड लॉक फीचर भी इसमें मिल जाता है। और भी कई फीचर मिल जाते हैं जैसे auto restart, auto pre wash, buzzer और एंटी रैट कवर प्रोटेक्शन भी मिल जाता है। फाइव स्टार एनर्जी रेटिंग के हिसाब से इसमें भी लो पावर कंजम्पशन देखने को मिलता है और साथ ही इसमें स्मार्ट डायग्नोसिस सर्विस भी मिल जाता है, जिससे आप कस्टमर केयर की हेल्प से इसमें आने वाले छोटे मोटे इश्यूज़ को भी आप सॉल्व कर सकते हैं। एल जी इस मॉडल पे दो साल की प्रोडक्ट की वारंटी और दस साल मोटर की वारंटी देती है। ये मॉडल साढ़े छः, सात, आठ, नौ और दस के जी कैपेसिटी लोड के साथ आता है और इनके डिफरेंसेस भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके। प्रोज एंड कॉन्स की बात करूं तो low power consumption, very low noise level, good washing और ड्राइंग क्वालिटी मिलता है, पानी भी ज़्यादा यूज़ नहीं करता, प्राइस भी ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, कस्टमर सर्विस भी काफ़ी अच्छा होता है एलजी का और वॉशिंग क्वालिटी तो काफ़ी अच्छा है इसका, बट वॉशिंग प्रोसेस थोड़ा स्लो देखने को मिलता है इसमें, जो मेरे हिसाब से ज़्यादा बड़ा कॉन्स नहीं है। और हाँ गाइज, इन सभी washing machine का सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो एक बार सभी का प्राइस जरूर चेकआउट करें क्योंकि वेबसाइट पे इन पे अच्छी अच्छी सेल चलती ही रहती है। So I hope washing machine से रिलेटेड जो भी आपका डाउट था वो क्लियर हो गया होगा, बट फिर भी कोई सवाल या कन्फ्यूजन हो तो प्लीज़ आप कमेंट कर दो, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और इस चैनल पर मैं हमेशा इसी तरह का डिटेल वीडियोज़ लाता रहता हूँ, तो ऐसे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब रखें क्योंकि फ्यूचर में हमेशा काम ही आएगी। Thanks for watching guys, have a nice day.